नमस्कार, आप सभी का स्वागत करती हूं। आप देख रहे हैं bharat 24, मैं हूं आपके साथ पूर्णिमा मिश्रा और वक्त है dahaad का। लोकसभा के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पद को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष में तनाव जारी है, गतिरोध है। सरकार का दावा यह है कि वो स्पीकर पद के लिए सर्वसहमति बनाने का प्रयास कर रही है, तो कांग्रेस के नेता राहुल गांधी कहते हैं कि सरकार इंडिया गठबंधन के नेताओं को अपमानित कर रही है। सरकार और विपक्ष दोनों एक दूसरे पर सकारात्मक रूप से सहयोग न करने के आरोप भी लगाते हैं। 72 सालों में तीसरी बार स्पीकर पद के लिए चुनाव होने जा रहे हैं। 1974 के बाद अब 2024 में एक बार फिर से स्पीकर पद पर चुनाव होने जा रहे हैं। तो दूसरी तरफ इंडिया अलायंस की साथी TMC आरोप लगा रही है कि स्पीकर पद पर उम्मीदवार खड़ा करने से पहले कांग्रेस ने हमसे राय नहीं ली। आज इसी मुद्दे पर करेंगे चर्चा, लेकिन सत्ता पक्ष और विपक्ष का इस मुद्दे पर क्या है कहना, वार पलटवार सुनिएगा।
राजनाथ सिंह जी ने खड़गे जी से कहा, देखिए आप हमारे स्पीकर को सपोर्ट कीजिए। ऑपोजिशन, पूरी ऑपोजिशन ने कहा है, हमने सब के सब से बात की है, पूरे ऑपोजिशन ने कहा है कि हम स्पीकर को सपोर्ट करेंगे, मगर कन्वेंशन ये है कि डिप्टी स्पीकर ऑपोजिशन को मिलना चाहिए।
खड़गे जी का प्रश्न है, एक सीनियर लीडर हैं, मैं उनका सम्मान करता हूं। कल से लेकर आज तक उनसे 3 बार हमारी बात हुई।
हमारी राय पार्टी की है, वो है कि उपाध्यक्ष विपक्ष का हो और बाकी बातें अभी सब सामने आएंगी।
जो सब दिन से लोकतांत्रिक परंपरा और मूल्य रही है और उस मूल्यों को भी आप खत्म करेंगे। हर परिस्थितियों में आपको डिप्टी स्पीकर देना चाहिए।
किसी पक्ष का ये चुनाव नहीं होता। स्पीकर का जो पद है वो पूरे सदन के लिए होता है।
तो आपने सुना इस बारे में क्या कहा गया तमाम नेताओं की तरफ से, लेकिन इसके साथ ही कई सवाल हैं। आज उन सवालों का जिक्र dahaad में करेंगे। सवाल यह है कि आखिर क्यों सर्वसम्मति न बन पाने से परंपरा तोड़ी जा रही है। सवाल यह भी है कि स्पीकर पर रण लोकसभा में पहला शक्ति परीक्षण, संसद शुरू होने से पहले ही आरोप प्रत्यारोप आखिर क्यों तोड़ी जा रही है सर्वसम्मति की परंपरा। इंडिया में आपस में फूट, सरकार के खिलाफ कैसे होंगे एकजुट। पक्ष विपक्ष दोनों ही सहमति चाहते हैं, तो फिर चुनाव की जरूरत क्यों पड़ी इस पद के लिए।